C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा 6 की Hindi की ध्वनि पाठ्य पुस्तक Malhaar.
पाठ तेरह, Ped Ki Baat, पृष्ठ संख्या 145। क्या आपने कभी कोई Beej बोया है? Beej से पेड़ बनने की Kahani बहुत रोचक है। कैसे Ankur फूटता है, Paudha बनता है, धीरे धीरे बढ़ता है और बड़ा पेड़ बन जाता है। आइए जानते हैं Ped Ki Baat. बहुत दिनों तक मिट्टी के नीचे Beej पड़े रहे। इसी तरह महीना दर महीना बीतता गया। सर्दियों के बाद Vansant आया। उसके बाद Varsha की शुरुआत में दो एक दिन पानी बरसा। अब और छिपे रहने की आवश्यकता नहीं थी। मानो बाहर से कोई Shishu को पुकार रहा हो। और सोए मत रहो, ऊपर उठ जाओ, सूरज की रोशनी देखो। Ahista Ahista Beej का ढक्कन दरक गया। दो सुकोमल पत्तियों के बीच Ankur बाहर निकला। Ankur का एक अंश नीचे माटी में मजबूती से गड़ गया और दूसरा अंश माटी भेद कर ऊपर की ओर उठा। क्या तुमने Ankur को उठते देखा है? जैसे कोई Shishu अपना नन्हा सा सिर उठाकर Ascharya सी नई दुनिया को देख रहा है। Vriksh का Ankur निकलने पर जो अंश माटी के भीतर Pravesh करता है उसका नाम जड़ है और जो अंश ऊपर की ओर बढ़ता है उसे तना कहते हैं। सभी पेड़ पौधों में जड़ व तना ये दो भाग मिलेंगे। ये एक Ascharya की बात है कि पेड़ पौधों को जिस तरह ही रखो, जड़ नीचे की ओर जाएगी व तना ऊपर की ओर उठेगा। एक गमले में Paudha था। परीक्षण करने के लिए कुछ दिन गमले को Aundha लटकाए रखा। पौधे का सिर नीचे की तरफ लटका रहा और जड़ ऊपर की ओर रही। इस पृष्ठ के ऊपर की ओर दो पेड़ों का चित्र है जिस पर बच्चे झूला झूल रहे हैं और इसी पृष्ठ के निचली तरफ एक पौधे का चित्र है जिसके नीचे पौधे की जड़ और ऊपर तना और पत्तियां हैं। पृष्ठ संख्या 146। दो एक दिन बाद क्या देखता हूं कि जैसे पौधे को भी सब भेद मालूम हो गया हो, उसकी सब पत्तियां और डालियां टेढ़ी होकर ऊपर की तरफ उठ आईं तथा जड़ घूमकर नीचे की ओर लटक गई। तुमने कई बार सर्दियों में मूली काटकर बोई होगी, देखा होगा पहले पत्ते व फूल नीचे की ओर रहे। कुछ दिन बाद देखोगे कि पत्ते और फूल ऊपर की ओर उठाए हैं। हम जिस तरह भोजन करते हैं, पेड़ पौधे भी उसी तरह भोजन करते हैं। हमारे दांत हैं, कठोर चीज खा सकते हैं। नन्हे बच्चों के दांत नहीं होते, वे केवल दूध पी सकते हैं। पेड़ पौधे के भी दांत नहीं होते, इसलिए वे केवल तरल Dravya या वायु से भोजन ग्रहण करते हैं। पेड़ पौधे जड़ के द्वारा माटी से रसपान करते हैं। चीनी में पानी डालने पर चीनी गल जाती है।
माटी में पानी डालने पर उसके भीतर बहुत से द्रव्य गल जाते हैं। पेड़ पौधे वे ही तमाम द्रव्य सोखते हैं। जड़ों को पानी ना मिलने पर पेड़ का भोजन बंद हो जाता है, पेड़ मर जाता है। सूक्ष्मदर्शी से अत्यंत सूक्ष्म पदार्थ स्पष्ट रूप से देखे जा सकते हैं। पेड़ की डाल अथवा जड़ का इस यंत्र द्वारा परीक्षण करके देखा जा सकता है कि पेड़ में हजारों हजार नल हैं। इन्हीं सब नलों के द्वारा माटी से पेड़ के शरीर में रस का संचार होता है। इसके अलावा Vriksh के पत्ते हवा से आहार ग्रहण करते हैं। पत्तों में अनगिनत छोटे-छोटे मुंह होते हैं। सूक्ष्मदर्शी के जरिए अनगिनत मुंह पर अनगिनत होंठ देखे जा सकते हैं। जब आहार ग्रहण करने की जरूरत न हो तब दोनों होंठ बंद हो जाते हैं। जब हम श्वास प्रश्वास ग्रहण करते हैं तब प्रश्वास के साथ एक प्रकार की विषाक्त वायु बाहर निकलती है, उसे Angarak वायु कहते हैं। अगर ये जहरीली हवा पृथ्वी पर इकट्ठी होती रहे तो तमाम Jeev- Jantu कुछ ही दिनों में उसका सेवन करके नष्ट हो सकते हैं। जरा विधाता की Kruna का Chamatkaar तो देखो। जो जीव जंतुओं के लिए जहर है, पेड़ पौधे उसी का सेवन करके उसे पूर्णतया शुद्ध कर देते हैं। पेड़ के पत्तों पर जब सूर्य का प्रकाश पड़ता है तब पत्ते सूर्य ऊर्जा के सहारे Angarak वायु से अंगार निशेष कर डालते हैं। पृष्ठ संख्या एक सौ सैंतालीस। और यही अंगार Vriksh के शरीर में प्रवेश करके उसका संवर्धन करते हैं। पेड़ पौधे प्रकाश चाहते हैं, प्रकाश न मिलने पर ये बच नहीं सकते। पेड़ पौधों की सर्वाधिक कोशिश यही रहती है कि किसी तरह उन्हें थोड़ा सा प्रकाश मिल जाए। यदि खिड़की के पास गमले में Paudha रखो तब देखोगे कि सारी पत्तियां व डालियां अंधकार से बचकर प्रकाश की ओर बढ़ रही हैं। वन अरण्य में जाने पर पता लगेगा कि तमाम पेड़ पौधे इस होड़ में सचेष्ट हैं कि कौन जल्दी से सिर उठाकर पहले प्रकाश को झपट ले। बेल लताएं छाया में पड़ी रहने से प्रकाश के अभाव में मर जाएंगी, इसलिए वे पेड़ों से लिपटती हुई निरंतर ऊपर की ओर अग्रसर होती रहती हैं। अब तो समझ गए होंगे कि प्रकाश ही जीवन का Mool Mantra है। सूर्य किरण का Sparsh पाकर ही पेड़ पल्लवित होता है। पेड़ पौधों के रेशे रेशे में सूरज की किरणें आबद्ध हैं। ईंधन को जलाने पर जो प्रकाश व ताप बाहर प्रकट होता है वो सूर्य की ही ऊर्जा है। पेड़ पौधे व समस्त हरियाली प्रकाश हथियाने के जाल हैं। पशु डांगर या पेड़ पौधे हरियाली खाकर अपने प्राणों का निर्वाह करते हैं। पेड़ पौधों में जो सूर्य का प्रकाश समाहित है वो इसी तरह जंतुओं के शरीर में प्रवेश करता है। अनाज व सब्जी ना खाने पर हम भी बच नहीं सकते हैं।
सोचकर देखा जाए तो हम भी प्रकाश के खुराक पाने पर ही जीवित हैं। कोई कोई पेड़ एक वर्ष के बाद ही मर जाते हैं। सब पेड़ मरने से पहले संतान छोड़ जाने के लिए व्यग्र हैं। बीज ही उनकी संतान है। बीज की सुरक्षा व सार संभाल के लिए पेड़ फूल की पंखुड़ियों से घिरा एक छोटा सा घर तैयार करता है। फूलों से Aachhandit होने पर पेड़ कितना सुंदर दिखलाई पड़ता है, जैसे फूल फूल के बहाने वो स्वयं हंस रहा हो। फूल की तरह सुंदर चीज और क्या है, जरा सोचो तो। पेड़ पौधे तो मटमैली माटी से आहार व विषाक्त वायु से Angarak ग्रहण करते हैं, फिर इस अपरूप Upadaan से किस तरह ऐसे सुंदर फूल खिलते हैं। तुमने katha तो सुनी होगी Sparsh मणि की, अर्थात पारस पत्थर की, जिसके स्पर्श से लोहा सोना हो जाता है। मेरे विचार से मां की ममता ही वो मणि है। संतान पर स्नेह न्योछावर होते ही फूल खिलखिला उठते हैं। ममता का स्पर्श पाते ही मानो माटी व अंगार के फूल बन जाते हैं। पृष्ठ संख्या 148। पेड़ों पर मुस्कुराते फूल देखकर हमें कितनी खुशी होती है। शायद पेड़ भी कम प्रफुल्लित नहीं होते। खुशी के मौके पर हम अपने परिजनों को निमंत्रित करते हैं। उसी प्रकार फूलों की बहार छाने पर पेड़ पौधे भी अपने बंधु बांधवों को बुलाते हैं। स्नेह सिक्त वाणी में पुकार सकते हैं, कहाँ हो मेरे बंधु, मेरे बांधव, आज मेरे घर आओ। यदि रास्ता भटक जाओ, कहीं घर पहचान नहीं सको, इसलिए रंग बिरंगे फूलों के निशान लगा रखे हैं। ये रंगीन पंखुड़ियां दूर से देख सकोगे। मधुमक्खी वो तितली के साथ वृक्ष की चिरकाल से घनिष्ठता है। वे दल बल सहित फूल देखने आती हैं। कुछ पतंगे दिन के समय पक्षियों के डर से बाहर नहीं निकल सकते। पक्षी उन्हें देखते ही खा जाते हैं, इसलिए रात का अंधेरा घिरने तक वे छिपे रहते हैं। शाम होते ही उन्हें बुलाने की खातिर फूल चारों तरफ सुगंध ही सुगंध फैला देते हैं। वृक्ष अपने फूलों में शहद का संचय करके रखते हैं। मधुमक्खी व तितली बड़े चाव से मधुपान करती हैं। मधुमक्खी के आगमन से वृक्ष का भी उपकार होता है। तुम लोगों ने फूल में पराग कण देखे होंगे। मधुमक्खियां एक फूल के पराग कण दूसरे फूल पर ले जाती हैं। पराग कण के बिना बीज पक नहीं सकता। इस प्रकार फूल में बीज फलता है। अपने शरीर का रस पिलाकर वृक्ष बीजों का पोषण करता है। अब अपनी जिंदगी के लिए उसे मोह माया का लोभ नहीं है। तिल तिल कर संतान की खातिर सब कुछ लुटा देता है। जो शरीर कुछ दिन पहले हरा भरा था, अब वो बिल्कुल सूख गया है। अपने ही शरीर का भार उठाने की शक्ति क्षीण हो चली है।
पहले हवा बयार करती हुई आगे बढ़ जाती थी। पत्ते हवा के संग क्रीड़ा करते थे। इस पृष्ठ के निचले भाग में एक खूबसूरत फूल का चित्र है, जिस पर एक मधुमक्खी है। पृष्ठ संख्या एक सौ उनचास। छोटी छोटी डालियाँ ताल ताल पर नाच उठती थीं। अब सूखा पेड़ हवा के आघात सहन नहीं कर सकता। हवा का बस एक थपेड़ा लगते ही वो थर-थर कांपने लगता है। एक एक करके सभी डालियाँ टूट पड़ती हैं। अंत में एक दिन अकस्मात पेड़ जड़ सहित भूमि पर गिर पड़ता है। इस तरह Santaan के लिए अपना जीवन न्यौछावर करके Vriksh समाप्त हो जाता है। लेखक जगदीश चंद्र बसु, अनुवादक शंकर सेन। पृष्ठ के निचले भाग में प्रसिद्ध वैज्ञानिक जगदीश चंद्र बसु का एक चित्र है, जिसके नीचे लिखा है 1928 से 2020। लेखक से परिचय। प्रसिद्ध वैज्ञानिक जगदीश चंद्र बसु का बचपन प्रकृति का अवलोकन करते हुए बीता। पेड़ पौधों जीव जंतुओं से प्रेम करते हुए उनकी शिक्षा आरंभ हुई। वे जीव विज्ञान, भौतिकी, वनस्पति विज्ञान तथा विज्ञान katha लेखन में रुचि रखने वाले एक बहुविध व्यक्ति थे। उन्होंने सिद्ध किया कि पौधों का एक निश्चित जीवन चक्र व एक प्रजनन प्रणाली होती है और वे अपने परिवेश के प्रति जागरूक होते हैं। इस प्रकार वे ये स्थापित करने वाले विश्व के पहले व्यक्ति थे कि पौधे किसी भी अन्य जीव रूप के समान होते हैं। विज्ञान जैसे विषय को भी चित्रात्मक साहित्यिक स्वरूप प्रदान करने वाले जगदीश चंद्र बसु ने सर्वप्रथम रेडियो तरंगों के द्वारा संचार स्थापित कर एक बड़ी वैज्ञानिक खोज की थी। Ped Ki Baat का बंगला से Hindi में अनुवाद शंकर सेन ने किया है। पृष्ठ संख्या 150 पाठ से, मेरी समझ से, क, यहाँ दिए गए प्रश्नों का सटीक उत्तर कौन सा है? उसके सामने तारा बनाइए। एक, जैसे पौधे को भी सब भेद मालूम हो गया हो, पौधे को कौन सा भेद पता लग गया? एक, उसे उल्टा लटकाया गया है। दो, उसे किसी ने सजा दी है। तीन, बच्चे को गमला रखना नहीं आया। या चार, प्रकाश ऊपर से आ रहा है। इसमें से सबसे सटीक उत्तर के सामने तारा बनाइए। दो, पेड़ पौधे जीव जंतुओं के मित्र कैसे हैं? एक, हमारे जैसे ही सांस लेते हैं। दो, हमारे जैसे ही भोजन ग्रहण करते हैं। तीन, हवा को शुद्ध करके सहायता करते हैं। या चार, धरती पर हमारे साथ ही जन्मे हैं। ख, अब अपने मित्रों के साथ चर्चा कीजिए और कारण बताइए कि आपने ये उत्तर ही क्यों चुने।
पंक्तियों पर चर्चा। पाठ में से चुनकर कुछ पंक्तियाँ यहाँ दी गई हैं। इन्हें ध्यान से पढ़िए और इन पर विचार कीजिए। आपको इनका क्या अर्थ समझ में आया? अपने विचार अपने समूह में साझा कीजिए और अपनी लेखन पुस्तिका में लिखिए। क, पेड़ पौधों के रेशे रेशे में सूरज की किरणें आबद्ध हैं। ईंधन को जलाने पर जो प्रकाश व ताप बाहर प्रकट होता है, वो सूर्य की ही ऊर्जा है। ख, मधुमक्खी व तितली के साथ वृक्ष की चिरकाल से घनिष्ठता है। वे दल बल सहित फूल देखने आती हैं। पृष्ठ संख्या एक सौ इक्यावन। मिलकर करें मिलान। पाठ में से चुनकर कुछ वाक्यांश यहाँ दिए गए हैं। अपने समूह में इन पर चर्चा कीजिए और इनके सही अर्थ या संदर्भ से मिलाइए। इसके लिए आप शब्दकोश, इंटरनेट या अपने शिक्षकों की सहायता ले सकते हैं। यहाँ पर एक तालिका है। तालिका के दो भाग हैं। पहले भाग में लिखा है वाक्यांश और दूसरे में लिखा है अर्थ या संदर्भ। आइए अब तालिका पढ़ें। वाक्यांश के नीचे लिखा है, एक, बीज का ढक्कन दरक गया। दो, उसे Angarak वायु कहते हैं। तीन, पत्ते सूर्य ऊर्जा के सहारे Angarak वायु से अंगार निशेष कर डालते हैं। चार, प्रकाश ही जीवन का Mool Mantra है। पाँच, जैसे फूल फूल के बहाने वो स्वयं हंस रहा हो। छह, इस अपरूप Upadaan से किस तरह ऐसे सुंदर फूल खिलते हैं। अर्थ या संदर्भ के नीचे लिखा है, एक, मटमैली माटी और विषाक्त वायु से सुंदर सुंदर फूलों में परिवर्तित होते हैं। दो, जीवन के लिए सूर्य का प्रकाश आधार शक्ति या महत्वपूर्ण है। तीन, अपनी संपन्नता और भावी पीढ़ी की उत्पत्ति से प्रसन्न संतुष्ट। चार, सांस छोड़ने पर निकलने वाली वायु कार्बन डाइऑक्साइड। पाँच, सूर्य के प्रकाश से पत्ते विषाक्त वायु के प्रभाव को नष्ट कर देते हैं। छह, बीज के दोनों दलों में दरार आ गई या फट गए। सोच विचार के लिए पाठ को एक बार फिर से पढ़िए, पता लगाइए और लिखिए। क, बीज के अंकुरित होने में किस किस का सहयोग मिलता है? ख, पौधे अपना भोजन कैसे प्राप्त करते हैं? पृष्ठ संख्या एक सौ बावन। लेख की रचना। इस लेख में एक के बाद एक विचार को लेखक ने सुसंगत रूप से प्रस्तुत किया है। गमले को Aundha लटकाना या मूली काटकर बोना जैसे उदाहरण देकर बात कहना इस लेख का एक तरीका है। अपने तथ्य को वास्तविकता या व्यवहारिकता से जोड़ना भी इस लेख की विशेषता है। क, जैसे लेखक ने Ped Ki Baat कही है, वैसे ही अपने आसपास की चीजें देखिए और किसी एक चीज पर लेख लिखिए, जैसे गेहूं की बात। ख, उसे कक्षा में सबके साथ साझा कीजिए। अनुमान या कल्पना से अपने समूह में मिलकर चर्चा कीजिए। क, इस तरह Santaan के लिए अपना जीवन न्यौछावर करके वृक्ष समाप्त हो जाता है। वृक्ष के समाप्त होने के बाद क्या होता है? ख, पेड़ पौधों के बारे में लेखक की रुचि कैसे जागृत हुई होगी? प्रवाह चार्ट, बीज से बीज तक की यात्रा का आरेख पूरा कीजिए। पृष्ठ के अंतिम भाग में एक प्रवाह चार्ट है। आइए अब इस प्रवाह चार्ट को समझें। सबसे पहले लिखा है बीज, उसके नीचे रिक्त स्थान, रिक्त स्थान, र, उसके नीचे प, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान, उसके बाद रिक्त स्थान, ता, फिर क, रिक्त स्थान, उसके बाद रिक्त स्थान, ल, फिर फ, रिक्त स्थान और उसके बाद बी, रिक्त स्थान। अब आपको इस प्रवाह चार्ट में दिए गए रिक्त स्थानों को स्वयं पूरा करना है। पृष्ठ संख्या एक सौ तिरपन। अंकुरण। मिट्टी के किसी भी पात्र में मिट्टी भरकर उसमें राजमा या चने के चार पांच बीज बो दीजिए। हल्का सा पानी छिड़क दीजिए। तीन चार दिन तक थोड़ा थोड़ा पानी डालिए। अब इसमें आए परिवर्तन लेखन पुस्तिका में लिखिए। संकेत, एक दिन में पौधे की लंबाई कितनी बढ़ती है, कितने पत्ते निकले, प्रकाश की तरफ पौधे मुड़े या नहीं आदि। शब्दों के रूप, यहाँ दिए गए चित्र को देखिए। यहाँ मिट्टी से जुड़े कुछ शब्द दिए गए हैं जो उनकी विशेषता बता रहे हैं। अब आप पेड़, सर्दी, सूर्य जैसे शब्दों की विशेषता बताने वाले शब्द बॉक्स बनाकर लिखिए। पृष्ठ के अंतिम हिस्से में एक सूर्य का चित्र है जिस पर लिखा है मिट्टी और उसके आसपास छह बादलों के चित्र हैं जिनके ऊपर कुछ शब्द लिखे हैं। ये शब्द हैं रेतीली, उपजाऊ, चिकनी, नम, भुरभुरी और काली। अब आप मिट्टी की विशेषता बताने वाले शब्दों को बॉक्स बनाकर लिखिए। पृष्ठ संख्या एक सौ चौवन। पाठ से आगे, मेरे प्रिय, यहाँ दी गई तालिका से प्रत्येक के लिए अपनी पसंद के तीन तीन नाम लिखिए। यहाँ पर एक तालिका दी गई है। तालिका के पाँच भाग हैं। पहले भाग में लिखा है फूल, दूसरे में लिखा है पक्षी, तीसरे में लिखा है Vriksh, चौथे में पुस्तक और पांचवें में खेल लिखा है। अब आप इनके नीचे दिए गए रिक्त स्थानों में अपनी पसंद के तीन तीन नाम लिखिए। आज की पहेली। इस शब्द सीढ़ी में पाठ में आए शब्द हैं। उन्हें पूरा कीजिए और पाठ में रेखांकित कीजिए। यहाँ पर एक सीढ़ी नुमा पहेली का चित्र है। आइए अब पहेली को समझते हैं। रा रिक्त स्थान, मा रिक्त स्थान, म रिक्त स्थान, रिक्त स्थान, ल रिक्त स्थान, सम रिक्त स्थान, ना रिक्त स्थान, ज रिक्त स्थान, अ रिक्त स्थान, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान, अ रिक्त स्थान। अब आप रिक्त स्थानों में उचित अक्षरों के साथ इस सीढ़ीनुमा पहेली को पूरा कीजिए। खोजबीन के लिए इंटरनेट कड़ियों का प्रयोग करके आप जगदीश चंद्र बसु के बारे में और जान समझ सकते हैं। जगदीश चंद्र बसु जगदीश चंद्र बसु एक विलक्षण और संवेदनशील वैज्ञानिक। पृष्ठ संख्या 155 पढ़ने के लिए कविता शीर्षक, आओ बच्चों तुम्हें दिखाएँ झांकी हिंदुस्तान की। आओ बच्चों तुम्हें दिखाएँ झांकी हिंदुस्तान की। इस मिट्टी से तिलक करो, ये धरती है बलिदान की। वंदे मातरम वंदे मातरम। उत्तर में रखवाली करता पर्वत राज विराट है। दक्षिण में चरणों को धोता सागर का सम्राट है। जमुना जी के तट को देखो, गंगा का ये घाट है। बाट बाट में, हाट हाट में यहाँ निराला ठाट है। देखो ये तस्वीरें अपने गौरव की अभिमान की। इस मिट्टी से तिलक करो, ये धरती है बलिदान की। वंदे मातरम वंदे मातरम। ये है अपना राजपुताना, नाज इसे तलवारों पे। इसने सारा जीवन काटा, बर्छी तीर कटारों पे। ये प्रताप का वतन पला है आज़ादी के नारों पे। कूद पड़ी थी जहाँ हज़ारों पद्मनियाँ अंगारों पे। बोल रही है कण कण से कुर्बानी राजस्थान की। इस मिट्टी से तिलक करो, ये धरती है बलिदान की। वंदे मातरम वंदे मातरम। पृष्ठ संख्या एक सौ छप्पन। देखो मुल्क मराठों का ये, यहाँ शिवाजी डोला था। मुगलों की ताकत को जिसने तलवारों पे तोला था। हर पर्वत पे आग जली थी, हर पत्थर एक शोला था। बोली हर हर महादेव की बच्चा बच्चा बोला था।
शेर शिवाजी ने रखी थी लाज हमारी शान की। इस मिट्टी से तिलक करो, ये धरती है बलिदान की। वंदे मातरम वंदे मातरम। जलियांवाला बाग ये देखो, यहीं चली थी गोलियाँ। ये मत पूछो किसने खेली यहाँ खून की होलियाँ। एक तरफ़ बंदूकें दंदन, एक तरफ़ थी टोलियाँ। मरने वाले बोल रहे थे इनकलाब की बोलियाँ। यहाँ लगा दी बहनों ने भी बाजी अपनी जान की। इस मिट्टी से तिलक करो, ये धरती है बलिदान की। वंदे मातरम वंदे मातरम। ये देखो बंगाल यहाँ का हर चप्पा हरियाला है। यहाँ का बच्चा बच्चा अपने देश पे मरने वाला है। ढाला है इसको बिजली ने भूचालों ने पाला है। मुट्ठी में तूफ़ान बंधा है और प्राण में ज्वाला है। जन्मभूमि है यही हमारे वीर सुभाष महान की। इस मिट्टी से तिलक करो, ये धरती है बलिदान की। वंदे मातरम वंदे मातरम। कवि प्रदीप।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा 6 की Hindi की ध्वनि पाठ्यपुस्तक Malhaar, वाचन स्वर प्रवीण शर्मा और ममता मलकानी, ध्वन्यांकन मंजू कुमारी, निर्माण सहयोग कुसुमलता और चेतना शर्मा, निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.